Rajasthan में पिछले कई दिनों से काफी बरसात होने से अधिकांश जलाशय छलकने की कगार पर है। सोमवार को जयपुर के पास खो नागोरिया में स्थित नूर का बाँध में अधिक पानी आने से कच्चा बाँध टूट गया। खो नागोरियान इलाके में नूर का बाँध टूटने से क्षेत्र में भारी तबाही मच गई। बाँध टूटने का असर जयपुर नेशनल यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल, RTO office सहित कई प्रमुख क्षेत्र में देखा गया। बाँध टूटने से खो नागोरिया क्षेत्र में बने घरों में पानी घुस गया और यहां तक कि आने जाने के रास्ते तक बंद हो गए। नूर का बाँध टूटने के बाद कब्रिस्तान में भी पानी घुस गया, जहां जल भराव से वहां तालाब जैसा बन गया। बाँध के टूटने के कारण तेज बहाव से कब्रिस्तान में भी भारी नुकसान हुआ है। बहाव की वजह से कब्रों से कई शव बाहर निकलकर पानी में तैरते हुए नजर आए। स्थानीय निवासियों ने हिम्मत दिखाते हुए पानी में उतरकर इन कब्रों से निकले शवों को वापस पानी से निकालकर फिर से दफनाया। अचानक आए पानी को देख स्थानीय लोगों में हड़कंप मच गया। हालात को देखते हुए प्रशासन ने सुरक्षा के दृष्टिकोण से बाँध के पास पुलिसकर्मियों को तैनात किया है ताकि स्थिति पर काबू पाया जा सके और किसी भी अनहोनी से बचा जा सके। वहीं स्थानीय विधायक रफीक खान, क्षेत्रीय पार्षद सहित खो नागोरिया थाना पुलिस, एनडीआरएफ, नगर निगम प्रशासन के अधिकारी दल बल सहित मौके पर पहुँचे। बचाव कार्य शुरू कर दिया गया है। वहीं स्थानीय नागरिक भी बड़ी संख्या में एकत्र हो गए हैं। स्थिति पर कड़ी नजर रखी जा रही है और प्रभावित इलाकों में राहत कार्य जारी है। प्रशासनिक अधिकारियों का कहना है कि वे स्थिति को नियंत्रित करने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं।